टीम इंडिया और अस्टेलिया पहुँच चुकी है और 21 नौंबर को भारत और अस्टेलिया के बीच पहला T20 मैज ब्रिस्बेन में खेरा जाएगा और इस T20 मैज से ठीक पहले और अस्टेलिया के धाकर बलेबाज ग्लेन मैक्सवेल ने गजब का चमतकार किया है और इचमतकार हुआ साउथ अफरिका के खिलाब एक मात्र T20 मैज में आखिर में हम आपको इसका पूरा वीडियो भी दिखाएंगे लेकिन इससे पहले देखे कि मैक्सी ने किया क्या असल में अफरिका के खिलाब मैच में मैक्सवेल ने एक ऐसा कैच पकड़ा जो सोचल मीडिया पर वारल हो गया है बारिश से प्रभाइद मैच को 20 के बजाए 10 ओवर कखिया गया और साथ में ओवर में बिली स्टेले की बॉल पर अफरिकी कप्तान फाब डू पलेसी ने बड़ा शॉट मारा बॉल सीधे छक्के के लिए जा रहे थी मगर बाउंडरी लाइन पर मैक्सवेल ने जबर्दस और उची चमतकारिक चलाग लगाई और हवा में उचल कर पहले तो बॉल को पकला और फिर बॉल को बाउंडरी के अंदर उचाल दिया और उसके बाद तुरंत वापस आकर कैच को लपक लिया मैक्सी ने ये सब कुछ इतना जल्दी किया कि दर्शक रोमांच से जूम उठे और इसके बाद तो हर तरफ मैक्सी वेल की जैजैकार होने लगी मैक्सी वेल की लोगों ने खूब तारिफ की वैसे भी मैक्सी वेल दुनिया के एक बेहतरी इन फिल्डर माने जाते है तो आपको अगर मैक्सी वेल के इस चमतकारी कैच का पूरा वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन दिये लिंक को फॉलो करें फ्लेम मीडिया रिपोर्ट